तो फानली दोस्तो केजेप शेप्टर टू को सिनेमा घरों में रिलिस कर दिया गया है और सभी जगों पे दोस्तो इस मुवी को रेकार्ड ब्रेक ओपनिंग मिल रही है इस मुवी ने दोस्तो मातर दो दिनों में 240 करोर का बिजनेस भी कर लिया है और इस मुवी को दोस्तो और्डियन्स और क्रिटिस के तरफ से काफी अच्छा रिस्पॉंस देखने को मिल रहा है जिसके चलते सिनेमा घरों के बाहर काफी भीड भी देखने को मिल रही है ऐसे में दोस्तों आपको बताती चलें कि मूवी केज़ेप चैप्टर 2 के फैंस और येस के फैंस के लिए एक बड़ी खबर निकल कर सामने आ चुकी है जिन्हों ने केज़ेप चैप्टर 2 देख ली है उन्हें ये खबर पहले ही पता चल गई होगी कि मूवी केज़ेप चैप्टर 2 के बाद मूवी का थर्ड पार्ट यानि कि केज़ेप चैप्टर 3 भी हमें देखने को मिलने वाला है जिया दोस्तों आप सभी को बताती चलें कि KGF Chapter 2 मूवी के end में Posted Scene में हमें रवीना टंडन एक फाइल खोलती हुए नजरा रही है जिस पे CIA लिखा हुआ है जैसे ही इस फाइल को हटाया जाता है उसके नीचे एक और फाइल होती है जिस पर KGF Chapter 3 लिखा होता है और इसी के बाद से दोस्तों मूवी का देंड हो जाता है तो ऐसे में दोस्तों मेकर्स ने हिंड दे दिया है कि KGF Chapter 2 के बाद हमें KGF Chapter 3 भी देखने को मिलेगी तो आई दोस्तों इस खबर के बाहर आते ही सोसल मीडिया पे KGF Chapter 2 के साथ KGF Chapter 3 भी जमकर ट्रेंड कर रहा है और सभी की एकसाइटमेंट KGF Chapter 3 के लिए काफी बढ़ गई है क्योंकि KGF Chapter 2 ने इंडियन सिनिमा के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिये है और काफी जबरदस्त रिस्पॉंस ओडियन्स की तरफ से देखने को मिल रहा है तो वही मूवी के रिलीजिंग से पहले हिंदुस्तान टाइम से बात करते हुए KGF मूवी के डारेक्टर परसाद निल ने ऐसा जवाब दे दिया है जिसे KGF शेप्टर 3 का इंतजार कर रहे सभी फैंस का दिल बागबाग हो जाएगा परसाद ने KGF शेप्टर 2 की रिलीज से पहले तीसरे पार्ट की रिलीज पे कहा अभी कहना बहुत जल्द बाजी होगा सिनेमा में आप मुर्दो को दुबारा जिन्दा कर सकते हैं अगर लोग KGF शेप्टर 2 को बरपूर प्यार देते हैं तो हम इसका अगला पार्ट ला सकते हैं तो दोस्तो आप पूरी तरह से कन्फरम हो चुका है कि हमें KGF शेप्टर 3 देखने को मिलेगी फिलाल दोस्तो आप कितना एक्साइटेड है KGF शेप्टर 3 मुवी को देखने के लिए कमेंट में जरूर बताएं वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दे और ऐसे चटपिटे गॉसिप न्यूज देखने के लिए हमारे चनल गॉसिप आला को सस्क्राइब भी कर लें